हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ेंगे Empirical Formula और Molecular Formula कैसे निकालते हैं आसान तरीके से, सिंपल तरीके से कंसेप्ट को समझना। Okay, are you ready? Okay, मैं हूं Dr. Vinay Singh और आपका ये loving favourite YouTube channel Chemistry Shriman. Empirical formula, empirical formula and molecular formula. आज बच्चों हम पढ़ेंगे molecular formula and empirical formula कैसे निकालते हैं। Molecular formula को शॉर्ट में यहाँ पढ़ेंगे एमएफ और Empirical Formula को ईएफ। ये ध्यान से देखिएगा कैसे Molecular Formula को निकालते हैं, कैसे Empirical Formula निकालते हैं, इन सबको बहुत इजी गोइंग में समझते हैं। क्लियर? चलते हैं। आ, क्या होता है बच्चों Empirical Formula? सबसे पहले बात करते हैं Empirical Formula क्या है। ध्यान से देखिएगा, इसको हम डिफाइन करते हैं क्या। This is the simplest, simplest ratio of atoms of each element, each element of a molecule in a molecule कर लीजिए, in a molecule, in a molecule of compound. किसी कंपाउंड में जितने एलिमेंट के एटम होंगे उनका सिंपलेस्ट रेशियो क्या होगा, ये बताता है Empirical Formula. ओके, बहुत सिंपल सा। और ये क्या रिप्रेजेंट करता है? Molecular formula represents, represents actual number of children, actual number of atoms of each element, each element in a molecule of compound, molecule of compound. किसी भी मॉलिक्यूल के कितने एक्चुअल नंबर ऑफ एटम्स हैं उनको ये रिप्रेजेंट करना। दोनों में डिफरेंस समझिएगा। ये सिंपलेस्ट रेशियो देता है और ये एक्चुअल नंबर ऑफ एटम्स देता है कि उस मॉलिक्यूल में कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं। जैसे हम ग्लूकोज की बात करें तो उसमें कितने कार्बन होंगे, कितने हाइड्रोजन होंगे, कितने ऑक्सीजन होंगे। अगर हम ईथेन की बात करें कितने हाइड्रोजन होंगे, कितने कार्बन होंगे, एक्चुअल नंबर ऑफ। और ये Empirical Formula क्या बताता है? सिंपलेस्ट रेशियो ऑफ एटम, जो सिंपलेस्ट फॉर्म है। जैसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं बच्चों इसको। हमारे पास जैसे मान लीजिए है ईथेन, बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल, फॉर्मूला सब लोग जानते हैं, सी टू एच सिक्स। ओके, अगर हम इसका empirical formula बनाना चाहें तो कैसे बनेगा? इसको दो से अगर हम डिवाइड कर दें तो सी वन और एच थ्री, ये हो गया इसका empirical formula और ये हो गया आपका Molecular formula. ओके, देखिए इसमें इस ईथेन में एक्चुअल नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं? दो, और हाइड्रोजन कितने हैं? सिक्स। ओके, लेकिन अगर हम इसको दो से डिवाइड करेंगे, टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्स, कार्बन का एक एटम हो गया और हाइड्रोजन के कितने एटम हो गए? थ्री एटम्स। इसका मतलब हो गया चिल्ड्रन कि ये सिंपलेस्ट रेशियो, देखिए वन रेशियो थ्री डिनोट करता है, तो ये हो गया आपका empirical formula और ये हो गया Molecular formula. ओके, जैसे एक और हम बात कर लें, ग्लूकोज ले लीजिए, ग्लूकोज की बात करें बच्चों, ग्लूकोज का फार्मूला सबको पता है क्या, C six H twelve O six. देखिए कार्बन के कितने एटम हैं? सिक्स, हाइड्रोजन के कितने एटम हैं? ट्वेल्व, और ऑक्सीजन के कितने? सिक्स। ओके, ठीक है, अब इसको अगर हम सिक्स से डिवाइड कर दें तो कितने हो गए? सी वन एच टू और ओ वन। इसका मतलब ये हो गया कि ये देखिए सिंपलेस्ट रेशियो को दिखा रहा है, तो सिंपलेस्ट रेशियो, सिंपलेस्ट रेशियो यूं कह लीजिए, या थोड़ा सा यहाँ करेक्शन कर देंगे, simplest whole number ratio, whole number, यहाँ पर होल नंबर ऐड कर दें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि इसका एप्लीकेशन आगे चल को हम लोग देखेंगे कि होल नंबर रेशियो होना चाहिए, फ्रैक्शनल नहीं होना चाहिए। देखिए C one H two O one, ये इसका empirical formula ग्लूकोज का और Molecular formula ये हो गया। ठीक है, एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे हमारे पास ब्यूटेन है बच्चों, ये देखिए ब्यूटेन फार्मूला क्या हो जाएगा, ये ग्लूकोज हो गया, ये ईथेन हो गया, और ब्यूटेन का फार्मूला सी फोर एच टेन। अगर हम इसको दो से डिवाइड करते हैं तो सी टू एच फाइव। अब आप बोलोगे सर एक बार और दो से डिवाइड कर दो, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अगर एक बार और दो से डिवाइड करते हैं तो देखना भाई, इसमें एक सी वन हो जाएगा और एच कितना हो जाएगा टू पॉइंट फाइव। ये नहीं करना है, ये देखिए यहाँ पर फ्रैक्शनल हो गया। यही भी बात, बात यहाँ कर रहा था कि होल नंबर रेशियो होना चाहिए, simplest, simplest whole number ratio of atom. ये यहाँ फ्रैक्शनल हो गया, ये गलत हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपल रेश-, सिंपलेस्ट रेशियो हो लेकिन फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखना आपको। जैसे फ्रैक्शन में आएगा गलत हो जाएगा। ठीक है, तो सी टू एच फाइव ये इसका empirical formula हो गया, किसका, ब्यूटेन का। क्लियर? अब यहाँ पक्का समझ में आ गया? चलो भाई, अब अपन क्या करते हैं, ये तो सिंपल Molecular formula और empirical formula का डेफिनेशन हो गया, उसका एग्जाम्पल हो गया, कैसे इसको देखते हैं। अपन ये भी समझ गए कि simplest whole number ratio, empirical formula, actual number of atoms, molecular formula, किसी मॉलिक्यूल में, किसी कंपाउंड के मॉलिक्यूल में है अगर, तो वो उसका Molecular formula हो गया। अब ये देखते हैं कि रिलेशन क्या है इन दोनों में, एमएफ और ईएफ, empirical formula और Molecular formula में क्या रिलेशन है, उसको एस्टेब्लिश करते हैं। ओके, चलिए, relation between, relation between empirical formula and molecular formula. बच्चों ये समझते हैं empirical formula और Molecular formula में क्या रिलेशन है, इसको समझते हैं। कैसे देखना भाई, एक एग्जाम्पल से समझते हैं, बहुत सिंपल है। जैसे हमारे पास एक एग्जाम्पल लेते हैं भाई, चलो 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 एक एग्जाम्पल ले लिया। हाँ, यहाँ लिखते हैं Molecular formula, यहाँ लिखते हैं empirical formula, ठीक है। Molecular formula जैसे हमने ले लिया आपका ईथेन, चलो वहीं से पढ़ते हैं जहाँ से आपने पढ़ा है, C two H six, okay. इसका empirical formula क्या होगा, दो से डिवाइड कर दें, सिंपल, देखना C one H three, any problem? No problem. चलो एक और ले लेते हैं हम, ग्लूकोज ले लेते हैं, ग्लूकोज का भी आपने पढ़ा है, C six H twelve O six, इसका empirical formula बनाएं तो क्या बनेगा बच्चों, सी वन और एच टू ओ वन, ये empirical formula, सिक्स से डिवाइड कर दिया, सिक्स वन जा सिक्स, देखो वन हो गया, टू और वन, ठीक है। अब देखना, चलो एक और ले लेते हैं, ब्यूट अभी बाद में बताते हैं। देखना इसको अगर हम इसमें कन्वर्ट करना चाहें, इसको यहाँ से यहाँ लाना चाहें तो कैसे आएगा? इसको अगर हम दो से मल्टीप्लाई कर दें बच्चों, देखना कंसेप्ट ले रहे हैं, ये समझ में आ गया तो फार्मूला आप कभी भूलोगे ही नहीं। अक्सर आप लोग क्या कहते हो यार फार्मूला भूल गया अपन तो याद नहीं आ रहा, कैसे याद करें, ऐसे ना, लाइक this. तो ऐसे नहीं, अब याद भूलने वाला काम फिनिश। कैसे याद रखेंगे? अगर दो से हमने मल्टीप्लाई कर दिया बच्चों तो ये देखो Molecular formula में बदल गया। Empirical formula में दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया। अब इसमें कितना करेंगे, सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया तो देखो ये आ गया। एक और अपन फार्मूला लेते हैं, चलो ब्यूटेन ले लेते हैं। ब्यूटेन का फार्मूला क्या है, सी फोर और एच टेन। इसका empirical formula क्या होगा, C two H five, okay. इसको दो से अपन मल्टीप्लाई कर दें तो देखो Molecular formula मिल गया। इसका मतलब आप समझना बच्चों, empirical formula को Molecular formula में कन्वर्ट किया जा सकता है, लेकिन कैसे?
एक स्पेसिफिक नंबर से मल्टीप्लाई करके। जरा देखना, ये नंबर है, ये नंबर है, ये नंबर है, ये नंबर वेरिएबल हैं, लेकिन एक नंबर से एक, देखो ये एक सिंपल इंटीजर्स हैं, कुछ इसमें है नहीं, इन इंटीजर से मल्टीप्लाई कर देते हैं अगर empirical formula को, तो Molecular formula में चेंज हो जाता। बस ये फॉर्मूला याद रखना। इसका मतलब यहाँ देखना बच्चों, ये आपका है Molecular formula, ठीक। किस कब आ जाएगा Molecular formula? Empirical formula, okay, ये empirical formula, ये Molecular formula, और ये इंटीजर से मल्टीप्लाई कर दिया। मान लो ये नंबर क्या है, एन। ये देखो फॉर्मूला आपको मिल गया, Molecular formula is equals to empirical formula multiply by N, और एन क्या है, यही सिंपल नंबर है। ओके, किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा Molecular formula मिल जाएगा। अगर हमको empirical formula पता है तो सिंपल एन से मल्टीप्लाई करने पर वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, Molecular formula में। और ये एन क्या है, वेरी सिंपल, ये एक whole number, this is whole number integer. ये सिंपल इंटीजर्स हैं बच्चों, कुछ अलग नहीं है, ये सिंपल इंटीजर्स हैं। इस इंटीजर से empirical formula को मल्टीप्लाई कर देंगे तो Molecular formula निकल जाएगा। अब क्वेश्चन आता है, सर ये तो सही है, लेकिन ये एन निकालेंगे कैसे? Is this, यही तो प्रॉब्लम है। हमने समझ लिया बहुत आसान तरीके से कि empirical formula को Molecular formula में कन्वर्ट कर सकते हैं अगर हम किसी एक स्पेसिफिक नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि वो नंबर हम निकालेंगे कैसे? ओके, चलो बहुत सिंपल तरीके से समझते हैं, यहीं से समझते हैं। जैसे मान लो हमारे पास एक एग्जाम्पल है ईथेन। ओके, ईथेन, ईथेन का Molecular formula क्या होगा, सी टू एच सिक्स, बहुत ईजी। और इसका empirical formula क्या होगा, देखना भाई, सी वन एच थ्री। ओके, इसका मॉलिक्यूलर मास निकाल लो, M M, M M means molecular mass क्या हो जाएगा, एटॉमिक मास कार्बन का twelve into two plus hydrogen का वन इंटू सिक्स, कितना हो गया बच्चों, twenty four plus six is equals to thirty. ये देखना थर्टी हो गया मॉलिक्यूलर मास। अच्छा, इसका empirical formula मास निकालते हैं। ओके, empirical formula मास कैसे निकालेंगे भी, देखो twelve atomic mass into one plus hydrogen का कितना एटम है, थ्री, एटॉमिक मास वन, थ्री हो गया, that is twelve plus three, ये हो गया देखो फिफ्टीन।
बात समझना, बस यहाँ से आपको देखना है। 15 एम्पिरिकल फार्मूला मास किसका, ईथेन का, और मॉलिक्यूलर मास 30। समझ गए? देखो यहाँ से देखो, ये 15 इसमें कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, 30 में, अगर हम किससे मल्टीप्लाई कर दें, 2 से। ओके, और ये 2 क्या है, n के बराबर है। देखना ये n is equals to 2 आ रहा है, और ये मॉलिक्यूलर मास है और ये एम्पिरिकल फार्मूला मास है। तो हम एक रिलेशन स्टेब्लिश कर सकते हैं, ये n के बराबर है। देखना मॉलिक्यूलर मास, इधर देखो, molecular mass is equals to n into empirical formula mass, molecular mass into is equals to n into empirical formula mass. Clear? ये एक फॉर्मूला आपके पास हो गया। इसको जरा रीअरेंज कर दें भाई। देखिए n is equals to molecular mass upon empirical formula mass. It means n is equals to, मैं पूरा लिख देता हूँ, नहीं तो कुछ लोगों में सर एम एम क्या है, प्रॉब्लम हो जाएगी। Molecular mass upon empirical formula mass, ये आपको एन दे देंगे। इनको डिवाइड कर दो बच्चों, आपको एन मिल जाएगा। बहुत सिंपल, देख लो, कुछ है ही नहीं, बहुत सिंपल, ओह सो इजी। देखना भाई, एन बच्चों कैसे निकालेंगे, n is equals to molecular mass upon empirical formula mass. अगर मॉलिक्यूलर मास दिया हुआ है, एम्पिरिकल फार्मूला निकाल करके उसका एम्पिरिकल फार्मूला मास निकाल लेंगे और डिवाइड कर देंगे, सिंपल एन आ जाएगा। ओके, और एन से एम्पिरिकल फार्मूला को मल्टीप्लाई कर देंगे, मॉलिक्यूलर फार्मूला मिल जाएगा। यहाँ तक क्लियर है? ओके, बढ़िया एकदम। चलो इसको मिटाते हैं, ठीक है, ज़रा स्क्रीनशॉट ले लो, ले लो स्क्रीनशॉट। ओके चलो मिटाते हैं। ओके, मिटा करके और एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि क्या इसमें आपस में क्या रिश्ता है, रिश्तों को तौलते हैं। ओके रेडी बच्चों, एक क्वेश्चन से समझते हैं। चलो क्वेश्चन क्या है, a compound, a compound having molecular mass, having molecular mass, थोड़ा जल्दी जल्दी लिखते हैं, molecular mass how much, 180 gram per mole. Okay, gram per mole और यू भी लिख सकते हैं, gram per mole. Okay, a compound having molecular mass 180 gram per mole, uh, find, find its molecular formula, molecular formula if its empirical formula is, Empirical formula is C H two O. बहुत सिंपल। ओके, एम्पिरिकल फार्मूला दिया है, देखना भाई बच्चों, सी एच टू ओ और मॉलिक्यूलर मास दिया हुआ है 180। कैसे निकालेंगे सोल्यूशन? बहुत सिंपल, हमको पता है molecular formula is equal to N into empirical formula, ये हमको पता है। हम एम्पिरिकल फार्मूला गिवन है, क्या है? C H two O. N निकालना है तो एन हमको क्या चाहिए? Molecular mass, molecular mass upon empirical formula mass. ये दो चीज़ें हमको चाहिए, बहुत सिंपल। ओके, तो एन निकाल लेते हैं। मॉलिक्यूलर मास दिया है 180, एम्पिरिकल फार्मूला मास देखना सी एच टू ओ है, ये देखो यहाँ से ये है, तो सी कितना है? सी वन है, तो 12 इंटू वन प्लस हाइड्रोजन कितना है? 2 है, तो atomic mass 1 into two plus oxygen कितना है? 1, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16 इंटू वन, ये कितना हो जाएगा? 180 अपॉन 12 प्लस 2 प्लस 16, कितना हो गया ये? 30। Okay, so it will be of 180 upon 30। इसको कैंसिल आउट करेंगे, how much? This will be 6। N का वैल्यू 6 आ गया, बहुत simple. Molecular formula is equals to N 6 into empirical formula C H two O, multiply कर दो। देखो मल्टीप्लाई करते समय आप इधर इसके एटम, एटॉमिक फॉर्म में शो करना है, सिक्स सी नहीं लिखेंगे, सी सिक्स लिखेंगे। कैसे देखना, सी सिक्स और टू से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स, सिक्स टू जा twelve and O six. This is the molecular formula of this empirical formula molecule. ये एम्पिरिकल फार्मूला अब ये मॉलिक्यूलर फार्मूला में चेंज हो गया। ओके, थोड़ा इजी था नहीं? क्लियर है? एनी डाउट? कोई डाउट तो नहीं? अच्छा चलते हैं, एक थोड़ा और न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। ओके चलो, एक क्वेश्चन है, a compound, a compound contain, contains carbon 40%, okay, hydrogen 6.67% and rest oxygen, rest oxygen.
If its molecular, if its molecular mass is 180 gram per mole, find its molecular mass. Molecular mass, इसका मॉलिक्यूलर मास बताइए। अगर इसका मॉलिक्यूलर, इसका sorry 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 molecular formula, molecular formula अगर इस ऐसे कंपाउंड का जिसमें कार्बन कितना परसेंट है, यहाँ देखो बहुत सिंपल है, 40% कार्बन है, हाइड्रोजन 6.67% है, और एक इंपॉर्टेंट बात बता दिया इन्होंने, रेस्ट ऑक्सीजन। इसका मतलब ये है कि इसमें ऑक्सीजन भी है, ओके। और इस मॉलिक्यूल का जो कंपाउंड है, इस मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर मास 180 ग्राम पर मोल दिया हुआ है। आपको क्या करना है, सिंपल फार्मूला निकालना है, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा। मॉलिक्यूलर फार्मूला निकालने के लिए अपन जानते हैं सबसे पहले empirical formula निकालेंगे, फिर उसको एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, मॉलिक्यूलर फार्मूला आ जाएगा, ओके। लेकिन यहाँ थोड़ा सा परसेंटेज दिया हुआ है। इस परसेंटेज के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए बच्चों एक हम टेबल बनाएंगे, ठीक है ना। इसका एक टेबल बनाते हैं, बहुत सिंपल सा टेबल होता है, आपसे ध्यान से देखना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर लिखेंगे एलिमेंट, क्या लिखेंगे, सिंपल एलिमेंट्स, और फिर यहाँ पर लिखेंगे उसका जो परसेंटेज दिया हुआ है, परसेंटेज, और फिर लिखेंगे एटॉमिक मास, इसका लिखेंगे एटॉमिक मास, ठीक है। अब एटॉमिक मास लिख देंगे और फिर यहाँ पर एक कॉलम बनाएंगे relative number of atoms, relative number of atoms, okay. Relative number of atoms निकालने के लिए परसेंटेज अपॉन एटॉमिक मास कर देते हैं, परसेंटेज अपॉन एटॉमिक मास, ये आ गया। फिर अपन एक कॉलम बनाएंगे सिंपलेस्ट रेशियो, क्या बनाएंगे, सिंपलेस्ट रेशियो का। इतने कॉलम बनाने हैं आपको, बहुत सिंपल है, बनाते भी हैं, जानते भी हैं। चलो इधर इसको सॉल्व करते हैं फटाफट, जरा करना कैसे। कार्बन कितना है, carbon element, hydrogen and rest is oxygen, okay. तो ऑक्सीजन का परसेंटेज कितना हो जाएगा, 100 माइनस 40 प्लस 6.67, ये देखना भाई, ओके। 100 माइनस, ये कितना हो गया, 46.67, ये कितना आ जाएगा, माइनस करो, चलो कुछ करो तो, आ, कितना आ जाएगा, 50, ये 0.33 हो गया, और इधर कितना हो जाएगा, 53.33, इतना परसेंट ऑक्सीजन हो गया, ओके। चलो यहाँ पर लिख देते हैं ऑक्सीजन, कार्बन 40%, हाइड्रोजन कितना है, थोड़ा और छोटा छोटा लिखते हैं, करीब करीब, थोड़ा इजी हो जाएगा हम लोगों को, स्पेस मिल जाएगा। Carbon 40%, hydrogen six point six, seven percent and oxygen how much? Fifty three point three three percent, इतना ऑक्सीजन हो गया। ओके, अब इसको आप क्लोज कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। Is this, इसको आप क्लोज कर दो, ये हमने क्लोज कर दिया। Is this, इसको मिटा दिया यहाँ से। ओके, क्लोज कर दिया। अब देखना एटॉमिक मास कार्बन का कितना है, 12, हाइड्रोजन का 1, ऑक्सीजन का 16। Alright, percentage upon atomic mass, relative number of atoms निकालने के लिए इसका परसेंटेज को डिवाइड कर देंगे एटॉमिक मास से। 12, 1, 6.67 divided by 1 and 53.33 divided by 16। इसको डिवाइड करते हैं, कितना आएगा? हैं? यस, do it, बताइए। चलो ट्वेल्व थ्री ज़ा thirty six, three point three three percent. Okay, and this is six point six seven percent. ये कितना हो जाएगा? सिक्सटीन थ्री ज़ा forty eight, three point three three percent. All right, three point three three percent. Okay, इतना आ गया। ऑलराइट, अब सिंपलेस्ट रेशियो निकालेंगे, देखना ध्यान से। सिंपलेस्ट रेशियो निकालने के लिए क्या करेंगे कि जितना जो सबसे छोटा यहाँ पर रिलेटिव नंबर ऑफ एटम्स आएगा उससे सबको डिवाइड कर देंगे। तो 3.33 सबसे लोएस्ट है, चलो डिवाइड कर देते हैं। 3.33 डिवाइडेड बाय 3.33, और ये कितना है 6.67 डिवाइडेड बाय 3.33, और ये 3.33 डिवाइडेड बाय 3.33, बराबर। ये कितना आ गया 1, ये कितना आ गया ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 2 आ जाएगा। ये कितना आ गया 1। क्लियर? इसका मतलब ये है कि इस मॉलिक्यूल में, जो ये मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल में कार्बन का एक एटम है सिंपलेस्ट रेशियो में, हाइड्रोजन का 2 है और ऑक्सीजन का 1 है। इसका मतलब empirical formula is equal to C one H two O one. लो भाई, ओके, सी एच टू ओ इसका सिंपल एम्पिरिकल फार्मूला आपके सामने। ओके, आप क्या करेंगे, इसका एम्पिरिकल फार्मूला मास निकाल लो। एम्पिरिकल फार्मूला मास कितना है, देखो कार्बन कितने हैं, one, twelve into one, atomic mass twelve plus hydrogen, two, atomic mass, hydrogen atomic mass कितना होता है 1 इंटू टू प्लस ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16 इंटू 1, ये कितना हो गया 12 प्लस टू प्लस 16, ये कितना हो गया बोलिए, 30, is this 30 हो गया empirical formula. And molecular mass given है कितना, 180, Molecular mass 180। हमको पता है जी, क्या सबको पता है जी, क्या पता है? Molecular mass N is equals to क्या, N is equals to molecular mass upon empirical formula mass. Okay, molecular mass कितना है 180 और empirical formula mass 30, कितना हो गया 6। देखो 6। सो Molecular formula क्या हो जाएगा, हमको पता है molecular formula is equals to N into empirical formula. So molecular formula is equals to N कितना आ गया 6 मल्टीप्लाई बाई empirical formula क्या है C H two O, C H two O. अगर इसको मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आ जाएगा C six H twelve O six. ये रहा Molecular formula, क्लियर? ये रहा आपका molecular formula C six H twelve O six. Simple एक टेबल बनाएंगे, जैसे ही, अ, परसेंटेज कंपोजिशन देता है किसी भी मॉलिक्यूल किसी भी कंपाउंड का, उसमें कितने परसेंट कितने एलिमेंट हैं, कि, किस किस परसेंट में है, तो आप सिंपल एक टेबल बनाना है ऐसे बच्चों। एक टेबल बना करके सब परसेंटेज रख लेना है, यहाँ पर एटॉमिक मास लिख देना और रिलेटिव नंबर ऑफ एटम्स निकालने के लिए बस आपको ये ध्यान देना है, रिलेटिव नंबर ऑफ एटम्स निकालने के लिए यहाँ पर हम परसेंटेज जो दिया हुआ है, ये देखो परसेंटेज को डिवाइड करते हैं किससे, एटॉमिक मास से। बस ये आप जानते रहना, एटॉमिक मास से डिवाइड कर दिया तो ये आ गया, और फिर सिंपलेस्ट रेशियो निकाल लेंगे। ओके, एक और क्वेश्चन करते हैं, वहां थोड़ा सा कुछ और होगा। ओके, चलो मिटाते हैं, एक और क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन लिखते हैं बच्चों। एक क्वेश्चन क्या है, moth, moth balls. Okay, moth, moth balls contain, moth balls contain carbon how much. देखो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर के ये कंपाउंड्स बनता है, तो इसमें कार्बन का परसेंटेज लेते हैं 93.71% एंड हाइड्रोजन कितना परसेंट हो जाएगा, आ, हाइड्रोजन कितना परसेंट इसमें लेते हैं 6.29%। ओके, 6.29%। If, if its molecular mass, molecular mass is 128 gram per mole, find its Find its molecular formula. Okay, molecular formula. चलो आप अपने से सॉल्व करो, ज़रा बनाओ तो सोल्यूशन। सब लोग सोल्यूशन बनाओ। क्या करेंगे, सबसे पहले टेबल बनाएंगे। टेबल बनाओ फटाफट। चलो तैयार, चलो मैं बना देता हूँ। इंतज-, मुझे पता है इंतज़ार हो रहा होगा, है ना। चलो छोटा सा है, दो ही, अ, आइटम है इसमें, कार्बन और हाइड्रोजन। कार्बन को लेते हैं, कैसे कार्बन को लेंगे, ए, यहाँ पर लिखेंगे एलिमेंट। ओके सिंपल, इधर से शुरू करता हूँ, यहाँ से एलिमेंट। ओके एलिमेंट ले लिया हमने, इधर रखेंगे, इधर क्या रखेंगे, सिंपल परसेंट रखेंगे और रखेंगे फिर एटॉमिक मास। मैंने थोड़ा शॉर्ट में लिख दिया एटॉमिक मास। फिर अपन क्या निकालेंगे, relative number of atoms. Okay, relative number of atoms. फिर अपन क्या निकालेंगे, सिंपलेस्ट रेशियो। चलो सिंपलेस्ट रेशियो निकालते हैं भाई, निकालते हैं बच्चों। ये मैंने आपको बना दिया सिंपल सा, आप भी ऐसे बना लो, ठीक है। नोट्स तैयार कर लो फटाफट, ठीक है। एलिमेंट कार्बन और हाइड्रोजन, दो ही एलिमेंट हैं, कौन कौन से, कार्बन और हाइड्रोजन। कार्बन कितना है, 93.71% और हाइड्रोजन 6.29। ओके, कार्बन का एटॉमिक मास 12, हाइड्रोजन का 1। रिलेटिव नंबर ऑफ एटम्स कैसे निकालते हैं, परसेंटेज को एटॉमिक मास से डिवाइड कर देते हैं। कैसे, 93.71 अपॉन 12 एंड 6.29 अपॉन 1। देखो ये तो बड़ा इजी है, मैंने लिख दिया तुरंत। चलो इसको सॉल्व करो आप, जरा इसको डिवाइड करना, बताओ, बोलो, देखता हूँ कौन बताता है सबसे पहले। यस, 93.71% कितना आएगा, हम्म, सेवन पॉइंट, चलो इतना हिंट दे दिया, इतना हिंट मैंने दे दिया, कितना आया, एग्जैक्ट आंसर 7.80। यस, 7.80 और 6.29। सिंपलेस्ट रेशियो कैसे निकालते हैं, डिवाइड कर देंगे किससे, जो सबसे छोटा अमाउंट होगा, ये सबसे छोटा है ना, इससे डिवाइड कर देंगे दोनों को, 7.80 अपॉन 6.29 और 6.21 अपॉन हाँ 6.29। ओके, ये देखना, इसको कैंसिल आउट करेंगे 1 हो जाएगा, ठीक है। और इसको करेंगे तो कितना आएगा, जरा डिवाइड करो, हम्म, सिक्स वन जा सिक्स, चलो वन पॉइंट तो आएगा पक्का है। हम्म, फिर इधर चला जाएगा हंड्रेड एंड एटी, हाँ twenty one point how much, two four, yes this is a simple. लेकिन देखो एक पंगा हो गया, क्या पंगा हो गया? सिंपलेस्ट रेशियो में ये फ्रैक्शन आ गया, और हमने पहले ही कहा था फ्रैक्शनल रेशियो नहीं चलेगा। ओके, यहां पर पंगा हो गया है, ये तो ठीक है, ये तो वन है, सिंपल होल नंबर है। अब इसको simple whole, simplest whole number में कन्वर्ट करेंगे, तो इसके लिए अपन को एक और कॉलम बनाना पड़ेगा बच्चों। ओके, एक कॉलम और बनाना पड़ेगा, जरा बना लो तो कैसे, यहाँ पर लिखेंगे सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो। अब अपन सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो निकालेंगे। Is this, कैसे निकालेंगे इसको? सिंपलेस्ट मतलब होल नंबर में ले जाना है, वन पॉइंट टू फोर, ये तो होल नंबर में है ही है, इसको कुछ करना ही नहीं। तो इसको होल नंबर में ले जाने के लिए अब ज़रा दिमाग लगाना, यहाँ पर थोड़ा दिमाग लगाने की बात है, ठीक है। <laughs> दिमाग लगाओ लगाओ लगाओ। अगर इसको देखो हम अपन क्या करें, कैसे मल्टीप्लाई कर दें, फोर से मल्टीप्लाई कर दें, नहीं फोर से, फोर से नहीं, अपन किससे मल्टीप्लाई कर दें, हाँ फोर से मल्टीप्लाई कर दें। चलो फोर से मल्टीप्लाई कर दें तो ये कितना आ जाएगा, ऑलमोस्ट फाइव आ जाएगा। नहीं, ये आपको सोचना पड़ेगा, ये कहीं से मिलेगा नहीं, ये वाला, ये आप, अपन को सोचना पड़ेगा कि ये जो फ्रैक्शनल वैल्यू है इसको होल नंबर में ले जाने के लिए ये डिजिट कितना चाहिए, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई किया तो इधर भी करना पड़ेगा, नहीं तो रेशियो चेंज हो जाएगा, सिंपलेस्ट जो रेशियो है वो बदल जाएगा। इधर मल्टीप्लाई कर दिया, इसको छोड़ दिया, तो अपन इधर भी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, इधर फोर आ गया। चलो अब अपन क्या करते हैं, इस बोर्ड इसको बंद कर देते हैं, ठीक है। चलो बंद कर दिया, सिंपल सा, ठीक। अब आप क्या करेंगे, देखना सी फाइव और एच फोर एम्पिरिकल फार्मूला इधर से देखते हैं, एम्पिरिकल फार्मूला क्या हो जाएगा, सी फाइव और एच फोर, ये एम्पिरिकल फार्मूला हो गया, बहुत सिंपल। चलो इसका एम्पिरिकल फार्मूला मास भी निकाल लेते हैं, बहुत बढ़िया, कितना हो जाएगा, twelve into five plus one into four, atomic mass twelve, hydrogen का वन, ये देखिए सिक्सटी प्लस कितना हो गया four is equal to sixty four gram per mole. Okay, इसका हमने निकाल लिया एम्पिरिकल फार्मूला, ठीक। अब हमारे पास मॉलिक्यूलर मास दिया हुआ है कितना, one two eight, molecular mass one twenty eight gram per mole. Okay, तो एन निकाल लें, N is equals to, N is equals to molecular mass upon empirical formula mass.
कितना है 128 अपॉन सिक्सटी फोर, ये कितना आ गया, ये कितना आ गया टू, एन का वैल्यू टू। तो molecular formula is equals to N into empirical formula, N हो गया टू एंड empirical formula क्या है C five H four. Molecular formula मिल गया, सबको मिल गया, देखो भाई। ओके, Molecular formula क्या हो गया, सी फाइव टू जा सी टेन और एच एट। ये देखो, क्लियर है, क्लियर है। बस यहाँ, यहाँ थोड़ा सा ये चेंज किया हमने। आप सिंपलेस्ट रेशियो निकालना, अगर वो फ्रैक्शन में आता है तो आपको उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा होल नंबर में, इसीलिए मैंने पहले ये नहीं बनाया था। ओके, ठीक है, क्लियर। अब तो कोई एग्जाम्पल की ज़रूरत नहीं है, है नहीं। अब लास्ट में क्या बोलने वाला हूँ पता है आपको? हाँ वही, चलो ठीक है, लाइक शेयर करो, सब्सक्राइब करो और अपने फ्रेंड्स को सर्कुलेट करो, उसको भेजो, ताकि जो बच्चे, आ, कोचिंग वगैरह नहीं पढ़ पाते वो ऑनलाइन इस वीडियो को देखें। Thank you, thank you so much.